Student कैसे हो आप लोग, I hope आपकी छुटियां अच्छे से enjoy की होगी, अब छुटियों के बार हम अपना work फिर से start करते हैं, ओके, अब मैं आपको new chapter ना करवागी, जो पीछे वाला work है, जो मैंने आपको छुटियों से पहले करवाया था, उसका revision करवाऊंगी, ताकि आपकी जब exam हो तो आप अच्छे से exam दे सकें और उसमें अच्छे number ले सकें, okay, so let's start class second chapter 1, numbers up to 100, okay, so start 1, O-N-E-1, T-W-O-2, T-H-R-E-E-3, F-O-U-U-R-4-F-I-V-E-5-S-I-X-6-S-E-V-E-N-7-E-I-G-H-T-8-N-I-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N, T-E-E-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N-N 15, N 14, F I F T E N 15, S I X T E N 16, S E V E N T E N 17, E I G H T E N 18, N I N E T E N 19, N 20, T W E N T Y आपको 1 से लेके 20 तब अच्छे से स्पैलिंग लर्ण करनी है, ओके? आगे इसके आगे जैसे 21 है, 31 है, 35 है, 36 वो स्पैलिंग में आपको बनाना सुखाऊंगी कि कैसे बनती है 1 से लेखे 10 तक अगर आपको अच्छी से learn है spelling तो आप अराम से असानी से आगे वाली spelling को बना सकते हैं या लिख सकते हैं ओके देखें जैसे 20 की spelling आपको learn है तो आपको बनानी है जैसे 21 अब आपको 20 की spelling भी आती है और 1 की भी आती है तो आप बनाएंगे T W E N T Y 21 इसी तरीके से 22 अराम से बन सकते हैं 27 T W E N T Y 20 S E V E N 7 आगे इसी तरीके से मैं अब आपको main spelling है वो बताती हूँ कि आपको कैसे कर दी है learn कैसे कर दी है ठीक है जैसे मैंने आपको बताएं T F I R T Y 30 ठीके है F O R T Y 40 F I F T Y 50 S I X T Y 60 S E V E N T Y 70 अब यह आपको learn करने S A T E I G T Y 80 N I N E T Y 90 और 100 की H U N D R E D 100 की आपको learn करनी होगी अब देखिए मैं आपको बताती हूँ जैसे 30 है अब मैंने कहा कि आप 34 की spelling बताएं तो 30 की आपको learn है T H I R T Y 30 और 4 की भी आपको learn है F O U R 4 यह बन गया हमारा 34 इसी दर ऐसे देखिए मैंने बोला कि 37 की spelling बनाएंगी तो कैसे बनेगी T H I R T Y 30 और फिल 7 की spelling दीजीए इसके साथ यह बन गया हमारा 37 और यह 34 ओके इसी दर ऐसे F O R T Y 40 अब मैंने कहा कि 44 लिखे तो आप क्या से करेंगे F O R T Y 40 के साथ किसकी spelling लिखेंगे F O U R 4 यह हमारा बन गया 44 इसी तरह से 49 बनानी है तो F O R T Y 40 N I N E 9 यह 49 हो गया इसी तरीके से 50 7 तो हम बनाएंगे F I F T Y 50 और S E B E N 7 अगे इसी तरीके से आपको मैंने कुछा कि 68 की spelling मनाएंगे तो आप क्या करेंगे पहले 60 की लिखेंगे आपको 60 की लर्न ओभी S I X T Y 60 सोरी और A E I G S T A 74 तो 70 की spelling के साथ क्या लगा देंगे S E V E N T Y 70 और इसके साथ लगा देंगे यह हमारी 74 की spelling हो गए इससे तरह से मैंने पूछा 99 की spelling बनाएंगे तो आप क्या करेंगे N I N E T Y 90 की spelling आपको लर्न दी और इसके साथ हम लगा देंगे N I N E 9 तो यह हमारा बन गया 99 तो आप अराम से 1 से लेके 130 spelling आप अराम से बना सकते हैं Clear student आपको यह अच्छे से समझ में आ गया Thank you